हेलो इन्वेस्टर्स, फाइनली एक लंबे वीकेंड के बाद में आज ट्यूसडे दोबारा से मार्केट ओपन होगा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Bajaj और SBI के साथ में टोटल में छह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है जे एंड के बैंक, यानी कि Jammu and Kashmir bank limited. अभी ये जो वीडियो है आज ट्यूसडे के दिन ही मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं, जस्ट मार्केट ओपनिंग से पहले रिकॉर्ड कर रहा हूं। तो जितने भी शेयर्स के आप करंट प्राइस देख रहे हैं ये सभी के सभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन के क्लोज्ड प्राइस हैं। अब लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे जम्मू एंड कश्मीर बैंक का जो शेयर है 0.55% के एक छोटे से करेक्शन के साथ में क्लोज हुआ था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 122 रुपीस का था। इस कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो जे एंड के बैंक ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करके रखा है 2.15 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में दो रुपये पंद्रह पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली Dividend वैल्यू काफी ज्यादा अच्छा है, बट अभी तक कंपनी ने एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करी है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है IDBI bank limited. Last trading session पे आईडीबीआई बैंक का जो शेयर है 0.3% के एक पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वो 86 रुपीस का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो आईडीबीआई बैंक ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 1.50 रुपीस का। डेफिनेटली ये भी काफी ज्यादा शानदार डिविडेंड है। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में डेढ़ रुपए यानी कि एक रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी अभी फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आएगा डेफिनेटली मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा, तो आप लोग जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है सीडीएसएल यानी कि central depository services India limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है 0.6% के एक छोटे से पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 2115 रुपीस का था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो सीडीएसएल ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करके रखा है, वो भी एक नहीं दो दो, एक है फाइनल डिविडेंड और वहीं जो दूसरा है वो है स्पेशल Dividend. फाइनल Dividend रहेगा 19 रुपीस का, स्पेशल Dividend होगा 3 रुपीस का। टोटल अगर आप कंबाइंड कर दें आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 22 रुपीस का डिविडेंड दिया जाएगा।
बेशक आपके पास में जितने मर्जी शेयर्स हो, हर एक शेयर पे बाईस रुपए का Dividend आपको मिल जाएगा, जो कि अगेन एक काफी अच्छा Dividend अनाउंसमेंट है। बट इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है अभी फिलहाल अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है M M forgings limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है पॉइंट फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट के एक छोटे से करेक्शन के साथ में क्लोज हुआ था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था one thousand two hundred and three rupees का था। अगर इस कंपनी की ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो एम एम फोर्जिंग्स ने जो है यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपके सभी के सभी शेयर्स यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है अभी तक कंपनी ने अनाउंस नहीं करी है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा डेफिनेटली मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Bridge Securities Limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है दो परसेंट करेक्ट होता हुआ देखने को मिला और ट्वेंटी फोर रुपीस पे कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। तो कहीं ना कहीं आप शेयर का प्राइस देख करके ही समझ गए होंगे कि ये एक पेनी स्टॉक है। और अगर हम लोग इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो ब्रिज सिक्योरिटीज ने जो है यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस करके रखा है टू इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो शेयर्स हैं तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है अभी फिलहाल अपकमिंग में है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा डेफिनेटली मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Bajaj consumer care limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है पॉइंट थ्री परसेंट के एक छोटे से अपसाइड नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और टू हंड्रेड एंड सिक्सटी थ्री रुपीस का कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अब बजाज कंज्यूमर की तरफ से काफी बड़ी एंड एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली, अ, यहाँ पे आपने सुना ही होगा, यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने जो है बजाज कंज्यूमर केयर के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस यहाँ पे दिया गया है वो थ्री हंड्रेड रुपीज का दिया है। तो लगभग टू सिक्सटी थ्री रुपीज से लेकर के थ्री हंड्रेड रुपीज तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है बजाज कंज्यूमर केयर के शेयर के ऊपर में।
अब देखा जाए Bajaj ग्रुप की one of the most important companies में से एक है एंड क्योंकि Bajaj ग्रुप की कंपनी है तो कहीं ना कहीं ट्रस्ट वाला फैक्टर आप यहाँ से हटा सकते हैं। ट्रस्ट यहाँ पे डेफिनेटली काफी बढ़िया रहेगा और रिस्क की भी इन्वॉल्वमेंट एकदम ना के बराबर होगी। अगर हम देखें टारगेट की बात करें तो टारगेट आपको ज़्यादा बड़ा देखने को नहीं मिलता, शॉर्ट टर्म का आपका ये टारगेट रहने वाला है। ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है मिड टर्म तक स्ट्रेच हो जाए, बट शॉर्ट टर्म से लेके मिड टर्म में डेफिनेटली तीन सौ रुपये तक जो है Bajaj कंज्यूमर केयर का शेयर आपको आता हुआ देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ में फंडामेंटली फाइनेंशियली कंपनी काफ़ी स्ट्रांग है, तो आपको डेफिनेटली Bajaj कंज्यूमर केयर के शेयर पे नज़र बना के रखनी चाहिए एंड एटलीस्ट आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है SBI cards and payment services limited. Last trading session में SBI कार्ड्स का जो शेयर है पॉइंट टू परसेंट के एक छोटे से अपसाइड नोट के ऊपर में क्लोज हुआ था और seven hundred and twenty eight rupees का कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अब SBI cards and payment services की तरफ से भी एक काफ़ी बड़ी एंड एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे आनंद राठी करके एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड I am sure आप लोगों ने आनंद राठी का नाम तो एटलीस्ट सुना होगा, इंडिया के अंदर में काफ़ी ज़्यादा वेल नोन और वेल रिप्यूटेड है। अब आनंद राठी ने जो है SBI cards and payment services के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो एट हंड्रेड एंड फिफ्टी फाइव रुपीज़ का दिया है। तो लगभग सात सौ अट्ठाईस रुपये से लेकर के आठ सौ पचपन रुपये तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे आनंद राठी एक्सपेक्ट करके चल रहा है SBI cards and payment services के शेयर के ऊपर में। अब देखा जाए फंडामेंटली फाइनेंशियली ये कंपनी भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, ऊपर से SBI की कंपनी है, कहीं ना कहीं पीएसयू यूनिट या पीएसयू सेक्टर के अंदर में काउंट कर सकते हैं। डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कह लीजिए गवर्नमेंट का सपोर्ट यहाँ पे बनाए तो आपका रिस्क वाला तो फैक्टर एकदम ही जीरो हो जाता है, यानी कि रिस्क के चांसेस आपके कम हो जाते हैं। ऊपर से कंपनी लेंडिंग बिजनेस के अंदर में, यानी कि लोन्स और क्रेडिट कार्ड्स के बिजनेस में है, जो कि क्लियरली एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा और काफ़ी हाईली प्रॉफिटेबल सेक्टर है। एंड ये सेक्टर अभी तो ग्रो कर रहा है, जैसे जैसे आने वाले टाइम में इंडियन इकोनॉमी और ग्रो करेगी डेफिनेटली ये जो लेंडिंग बिजनेस है ये भी हमें और तेज़ी से ग्रो करता हुआ देखने को मिलेगा। एंड SBI कार्ड्स भी उसमें से एक ऐसी कंपनी बनेगी जो कि आपको मैसिव रिटर्न्स देती हुई देखने को मिलेगी। अब ये तो हमने लॉन्ग टर्म की बात कर ली, अगर अभी की बात करें तो आनंद राठी ने जो एट फिफ्टी फाइव रुपीज़ का टारगेट दिया है ये आपका शॉर्ट टर्म से लेके मिड टर्म का अगेन टारगेट रहने वाला है। शॉर्ट टर्म नहीं तो ज़्यादा से ज़्यादा मिड टर्म के अंदर में अचीव हो सकता है। तो अगर आप लोग चाहें तो definitely SBI cards and payment services के शेयर को भी आपकी नज़रों के अंदर में बना सकते हैं एंड एटलीस्ट आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। डेफिनेटली ये कंपनी भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो SBI cards and payment services और Bajaj कंज्यूमर केयर इन दोनों कंपनीज के शेयर्स पे आपकी नज़र बना के रखिएगा। एंड इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा।
बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही छह स्टॉक्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.